हे गाइस, अस्सलामु अलैकुम and welcome back to my YouTube channel. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे आमरस थाली। तो चलिए इसकी recipe देखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आधा किलो मैदा ले लेंगे। इसमें हम नमक ऐड कर देंगे पाव चम्मच के करीब। नमक आप आपके हिसाब से ऐड करें जितना आपका मैदा है। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फिर इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर जैसा हम डो प्रिपेयर करते हैं वैसा प्रिपेयर कर लेंगे और बाद में इसमें ऑयल डालकर भी अच्छे से गूंद लेंगे और इसे आधे घंटे के लिए साइड में रख देंगे। और इसका आटा थोड़ा सख्त गुना जाता है, हार्ड। अब हम आलू की भाजी की तैयारी कर लेते हैं। सबसे पहले हम तेल डाल देंगे तीन चम्मच और उसमें राई डाल देंगे और थोड़ा सा ज़ीरा ऐड कर देंगे। जब इसमें बॉयल आने लग जाए तो इसमें सात से आठ कड़ी पत्ते डाल देंगे और फिर इसमें तीन बड़ी प्याज ऐड करेंगे क्योंकि इसमें प्याज जो है वो ज़्यादा लगती है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज को पकाएंगे नहीं, सिर्फ प्याज जब सॉफ्ट हो जाए उसके बाद ही हम आलू ऐड करेंगे। ये आधा किलो आलू है, आलू को हमने बॉईल कर लिए थे और इसे अब हम मैश कर लेंगे। आपका जितना आलू है उस हिसाब से आप लोग प्याज लें। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए प्याज हमारी हो गई है। बस इसी तरह से कलर जो चेंज हो जाए, सॉफ्ट हो जाए, उसके बाद हम गैस की फ्लेम स्लो करके इसमें आधा चम्मच हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी भी थोड़ी ज़्यादा ऐड होती है इसमें। और इसमें अभी हम नमक ऐड कर देंगे। नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। ये आधा चम्मच नमक है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हल्दी की जो है कच्ची स्मेल चली जाए। पाँच छः से सात हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तीखा भी आप आपके हिसाब से ऐड करें जितना आप तीखा खाते हैं। और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करके अच्छे से इसे चला लेंगे। फिर इसके बाद हम थोड़ा सा इसे बॉयल आने देंगे पानी डालकर, ताकि जो हल्दी की स्मेल जो होगी वो चली जाए। फिर उसके बाद हम इसमें जो बॉइल्ड पटेटोज़ थे मैश किए हुए वो सारे इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए माशाल्लाह से सारे इसमें ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके फिर इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे बाद में और अच्छे से पका लेंगे एक दो मिनट के लिए। और गैस की फ्लेम बंद करके इसमें हरा धनिया ऐड कर देंगे और मिक्स करके ये हमारी भाजी भी जो है आलू की वो रेडी हो गई है। और अभी हम आमरस के लिए ये चार आम ले लेंगे। ये बादामी आम है। ये देखिए अभी इसे हम पील कर लेंगे। उसके बाद हम छोटे छोटे टुकड़ों में इसे कट कर लेंगे। कट करके इसमें हम एक चम्मच शुगर ऐड करेंगे। आप लोग मीठा ज़्यादा खाते हैं तो आप लोग शुगर ज़्यादा ऐड करें, हम लोग मीठा कम खाते हैं। और मैंगोज़ भी मीठे ही थे।
और अब हम इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। आप लोग इसे मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हो, आपके पास ब्लेंडर नहीं है तो हैंड ब्लेंडर मिक्सर में भी यही काम होगा। अब हम इसमें पाव चम्मच इलायची पाउडर ऐड करके मिक्स कर लेंगे। इससे क्या है, एक अच्छा फ्लेवर आता है। और फिर उसके बाद अब हम इसमें थोड़ा सा केसर ऐड कर देंगे। ये ऑप्शनल है, आप लोग चाहे तो ऐड करें या नहीं। उसके बाद थोड़ा सा बादाम, काजू, पिस्ता जो भी है आप लोग ऐड कर दें। ये भी ऑप्शनल है, आपको ऐड करना है तो करें वरना नहीं, आपकी चॉइस पर। और आमरस भी हमारा रेडी हो गया है, वो भी साइड में रख देंगे। अब हम सिंपल सादा सा पुलाव बना लेंगे, Veg pulao. तो सबसे पहले हम एक चम्मच तेल डालेंगे और एक चम्मच भर के घी ऐड कर देंगे और उसमें काजू को जो है गोल्डन ब्राउन होने तक, फ्राई होने तक फ्राई करके इसे काजू को जो है निकाल लेंगे। उसके बाद हम आधा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और एक फूल ऐड करेंगे और दो लौंग और इसमें हम एक प्याज ऐड कर देंगे छोटी मीडियम साइज़ की और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज को थोड़ा पका लेंगे, प्याज जो है थोड़ी सॉफ्ट हो जाए, गोल्डन ब्राउन कलर, और थोड़ा सा शाहजीरा भी इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें प्याज हमारी हो गई है सॉफ्ट, इसमें अभी हम वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। वेजिटेबल्स आप आपके हिसाब से ऐड करें, जो वेजिटेबल्स आप खाते हैं, मिक्स वेजिटेबल। और एक छोटा टमाटर भी कट करके इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। पेस्ट ऐड करके भी इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसे भाजी को ढककर पका लेंगे ताकि भाजी जो है वो गल जाए। उसके बाद अभी हम इसमें चावल ऐड कर देंगे, बासमती राइस है ये, आप लोग कोई भी राइस यूज़ कर सकते हैं। इसे फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर देंगे, जितना पानी लगता है उस हिसाब से आप, जितना आपका राइस है उस हिसाब से आप पानी ऐड कर दें। फिर इसमें हम पाँच से सात हरी मिर्च ऐड कर देंगे, बीच में से कट स्लिट की हुई वो भी डालकर इसमें ऐड कर देंगे। और नमक ऐड कर देंगे, नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। और थोड़ा सा हरा धनिया और पुदीना ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पुलाव को जो है हम पकने रख देंगे। फिर जब उसका पानी सूख जाए तो उसे पाँच मिनट के लिए दम करने रख देंगे। उसके बाद हमारा पुलाव रेडी हो जाएगा। फिर ये देखिए हमारा आटा इस तरह से हम पेड़े बना लेंगे और इसे हम बेलेंगे बड़ा बड़ा क्योंकि हम छोटी छोटी Puri बनाएंगे। तो इसे हम ग्लास में से शेप देकर निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से एक आप बड़ी रोटी बेल ले और उसमें से फिर इस तरह से कट कर ले। कट करके अभी हम जो एक्स्ट्रा था वो निकाल लेंगे और ये सब Puri जो है वो साइड में रखते जाएंगे। आप, आप आपको जैसी Puri बनानी है, जो साइज़ की आप बना सकते हैं। फिर तेल को एकदम अच्छे से गर्म कर ले, उसके बाद ही Puri एक एक आप डालते जाए। ये देखिए एक एक करके डाल देंगे और वो अपने आप ही पकती है, फूलती है। इसे प्रेस करने की चम्मच से ज़रूरत नहीं होती है। ये देखिए अपने आप ही होती है ये पूरियाँ। ये देखिए अभी हम इसे सिर्फ पलट देंगे और पलट कर पका लेंगे। देखिए सारी पूरियाँ जो है हमारी रेडी हो गई है गोल्डन ब्राउन कलर की। और ये देखिए माशाल्लाह से हमारी थाली भी रेडी हो गई है। यहाँ पर आमरस, आलू की भाजी, Puri और हमारा Veg pulao और इसके साथ हम छाछ भी सर्व कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को हमारी ये aamras thali अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को like, share, comment and subscribe करना ना भूले और बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूले ताकि आप लोगों को हमारी नोटिफिकेशंस मिलती रहे और आप लोग भी recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए। अल्लाह हाफिज़।